आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि the point on the line इस पर which is closest to origin is, ठीक है। तो देखो हम क्या करते हैं ना कि पहले सबसे पहले मैं ये कोऑर्डिनेट एक्सिस बना लेता हूँ, ठीक है। ये अपना कोऑर्डिनेट एक्सिस बना लिया, अब उस पर मैं लाइन ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। चलो तो देखो थ्री एक्स माइनस में कितना two y is equal to one है। अगर मेरा x is equal to zero होता है तो y is equal to कितना आ जाएगा, देखो माइनस में वन बाई टू आ जाएगा। और अगर y is equal to zero होता है तो x is equal to कितना आ जाएगा, वन बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। चलो तो देखो y is equal to zero इस पर होता है और वन बाई थ्री में मान लेता हूँ चलो इधर कहीं होगा, ठीक है। और x is equal to zero इस वाले y एक्सिस पर होता है और y is equal to minus one by two है, मतलब इधर कहीं नीचे कहीं होगा, ठीक है। तो हमारा लाइन जो बनेगा वो कैसा बनेगा, कुछ इस तरह से बनेगा, ठीक है। चलो तो ये हमारा लाइन हो गया और इस लाइन का इक्वेशन क्या है, यही अपना थ्री एक्स माइनस में two y is equal to one है। अब हमको बताना है कि एक पॉइंट इस लाइन पर जो क्लोजेस्ट टू क्या होना चाहिए, ओरिजिन होना चाहिए, ठीक है। तो देखो क्लोजेस्ट टू ओरिजिन का मतलब क्या होता है कि यहाँ से अगर मैं इस पर परपेंडिकुलर ड्रा कर दूं अपने इस लाइन पर, ठीक है, इस लाइन पर परपेंडिकुलर, तो सबसे छोटी जो डिस्टेंस होगी यही परपेंडिकुलर वाली डिस्टेंस होगी, ठीक है कि नहीं। और इसके बाद जहां भी जाएंगे और इस परपेंडिकुलर से ज़्यादा ही डिस्टेंस हो जाएगा। इसका मतलब ये जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर होगा ना, यही सबसे क्लोजेस्ट टू अपना ओरिजिन होगा, ठीक है। और ये ओरिजिन का कोऑर्डिनेट कितना होता है, जीरो कॉमा जीरो होता है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं ना कि अपना इस लाइन का लेते हैं, ठीक है। और इस लाइन और ये अपना गिवन लाइन, इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, वहां से हमारा फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकल जाएगा, ठीक है कि नहीं। चलो तो देखो अपना लाइन जो गिवन है, given line three x minus में two y is equal to one है, और इसका हमें अगर स्लोप निकालना है, ठीक है, तो स्लोप क्या होगा, माइनस में ए बाई बी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस में ए मतलब माइनस में थ्री हो जाएगा, डिवाइडेड बाई बी कितना है, माइनस में टू है, तो ये माइनस में टू, इसका मतलब जो स्लोप है अपना गिवन लाइन का, स्लोप ऑफ गिवन लाइन, वो कितना है, थ्री बाई टू है, ठीक है। तो हमारा ये मैं मान लेता हूँ चलो ये पी पॉइंट है और ये अपना ओ पॉइंट है। तो ओ पी का जो स्लोप होगा, ओ पी का स्लोप अगर मैं मान लूँ कि चलो एम वन से डिनोट कर रहा हूँ, ठीक है, तो इसका स्लोप क्या होगा, ये हो जाएगा माइनस में टू बाई थ्री, क्योंकि हमारे देखो अगर दो लाइन एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं तो एम वन इंटू में M two is equal to कितना आता है, माइनस वन होता है, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पर एम इंटू में M one is equal to कितना होगा, माइनस वन होगा, और एम की वैल्यू कितनी है, थ्री बाई टू है, तो थ्री बाई टू इंटू में M one is equal to कितना, is equal to हमारा माइनस वन होगा। तो यहाँ से एम वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस टू बाई थ्री आ जाएगी, ठीक है। देखो यहाँ हो गया। तो देखो ओ पी का हमें स्लोप पता है, और ये भी पता है कि ये देखो ओ पी ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से पास हो रही है। इसका मतलब इसका जो इक्वेशन होगा y is equal to m x type का होगा, ठीक है, जहाँ पर m की वैल्यू कितनी है, माइनस में टू बाई थ्री, तो माइनस में two by three x y is equal to इतना हो गया, ठीक है। चलो तो इक्वेशन ऑफ ओ पी भी हमारे पास हो गया। अब इक्वेशन ऑफ ओ पी मतलब ये ओ पी और अपना गिवन लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लेते हैं, ठीक है। तो थ्री एक्स माइनस में two y is equal to one एक लाइन हो गया, और यहाँ से y is equal to कितना, माइनस में two x divided by three, ठीक है। चलो तो देखो यहाँ से इस y की वैल्यू अगर इसमें रख देता हूँ मैं तो थ्री एक्स माइनस में टू इंटू में यहाँ पर हो जाएगा माइनस में two x divided by three is equal to कितना, वन, ठीक है। चलो तो यहाँ से ये देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये हो जाएगा फोर बाई थ्री एक्स, और यहाँ पर थ्री एक्स और इज इक्वल टू कितना, वन, ठीक है। तो यहाँ से देखो एलसीएम ले लेंगे तो यहाँ पर आएगा थ्री और यहाँ पर हो जाएगा नाइन एक्स और प्लस में कितना, फोर एक्स is equal to कितना, वन, ठीक है। तो यहाँ से थ्री को इधर लेके आ जाऊँगा और नौ चार कितना होता है, थर्टीन, तो thirteen x is equal to three, तो एक्स इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, थ्री बाई थर्टीन हो जाएगा, ठीक है। X x is equal to three by thirteen आ गया तो वाई इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, वाई इज इक्वल टू कितना है, देखो यहाँ से वाई इज इक्वल टू कितना है, माइनस में two x divided by three है, तो माइनस में two divided by three into में एक्स, एक्स कितना अपना थ्री बाई थर्टीन है, तो ये थ्री और ये थ्री गया, तो वाई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस में टू बाई थर्टीन, ठीक है। तो हमारा जो पॉइंट आ गया ये आ गया कितना, ये हमारा पॉइंट आ गया एक्स इज इक्वल टू कितना है, थ्री बाई थर्टीन और वाई इज इक्वल टू माइनस में टू बाई थर्टीन, तो थ्री बाई थर्टीन और माइनस में टू बाई थर्टीन, ठीक है। और हमसे पूछा क्या गया था, द पॉइंट, वही पॉइंट पूछा गया है जो क्लोज टू ओरिजिन है, तो हमारा पॉइंट क्या है, ये पी है, मतलब थ्री बाई थर्टीन और माइनस में टू बाई थर्टीन क्या होगा आंसर। तो होप आपको समझ में आएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।